आप सोब का स्वाबत है हमारे यूट्यब चैनल चाया मिस्रा की रशोई में देखें आज आम बना रहे हैं कर्ण यानि दही दही की लसी यानि दही लसी या दही सिकनजी आप कुछ भी कह सकते हैं तो देखें एक ग्लास पानी ले लिए आपको जितना भी जितना भी आपको बनाने लसी तो आप आसानी से आप ले सकते हैं एक ग्लास वाटी उसमें आप जिनी ऐड़ कर दीजे चैनी एड करने के बाद इसको गोल लीजे कूकि अगर आप सारे पानी में बहुल ले ना तो आपको आइस की जरुरत होगी ठीक है इस समय मौसम ऐसा नहीं है कि आप ब् हैं तो क्या कर नना के रहू दही में एक गलस पानी में छीनी गोल लीत अब आपको जितनी गलस बनना केसे और एक बनाना है अब टेधं की अमने लगाज देग्व स्क्रिज़ी बनानी है तो पानी आइट वहार जाद डेखे रखे वीटे निया वह। पैले हम थेखनी के बनाइंगे, और रहेइट के लाइटे निवाटे के बनाइंगे, और रहे वह द्रीघा समय जास। अब जब खूले में लाइटे के लाइटे, दाले की तस दालने हैं देख सकते हैं। अब इसमें जो गांट देगी दही को आप फेट कर मड़ डाले कभी भी क्योंकि जो यह सिंपल तरीके से है जो कि पुराने समय में बनती थी बस वही सिकंजी है इस तरह से आपको मिलाना है अगर आपकी कांठे बड़ी-बड़ी सी हैं दही ज्यादा थक्का वाला है थक्का तो आप उसको हास से या स्पून से फोड दीजे जैसे कि हम तोड़ रहा है बस इनकी गांटों को तोड़ना है आप बहुत ज्यादा फेट कर मड़ डालेगा वरना वह स्वाद नहीं आएगा चो पुराने समय में दही कि सिकंजी बनाते थे लोग वह स्वादा था इसे क्य तो आप यही आप यूज कर सकते हैं एक ग्लास में थोड़ा से नीवू की ठोड़ दिया या नीवू की चरपाच बूने डाल दीजिए क्योंकि खट्टा करना है तो देखे यह चीजे इस समय गर्मी में पीनी चाहिए आप लोगों को जिससे कि आपकी बहुत सारी बीमानि अच्छे से पहुच जाएगी तो आई वोब आपको यह रेस्पी पसंद आ रहे होगी तो हम आप लोगों को याद दिला दें अगर आपको प्रेस्पी पसंद आ रहे तो प्लीज लाइक करिएगा और यह देखे इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे जिससे क्या होगा इसमें गा जिससे की हमें मोटिवेशन मिलता है प्लीज कमेंट करके जरूर बताएगा कि हमारी छोटी सी रेस्पी आप लोगों को कैसी लगी देखे क्योंकि हम आपनों के लिए नई नई सी रेस्पी सेहत वाली लाते रहते हैं तो चलिए मिलते हैं नेक्स डे नेक्स रेस्पी के